श्रीनगर से एक और कॉलर हमारे साथ हैं, फरीदा इनका नाम है। जी फरीदा जी, खैर मकदम है आपका प्रोग्राम में, बताएं।
मुझे ये डायबिटीज़ है
जी
और शुगर और ये ये और थायरॉइड की बीमारी है। मैं दिन ब दिन मोटी हो जाती हूँ, शुगर नॉर्मल रहता है, डायबिटीज़ भी 75 mg खाती है।
ठीक। अच्छा देखिए, जिन लोगों को थायराइड है और साथ में शुगर भी है तो उनके लिए एक बहुत ज़बरदस्त नुस्खा बताने जा रहा हूँ, और वो ये है कि धनिया 200 ग्राम, धनिया जो हमारे किचन में धनिया का दाना होता है, धनिया 200 ग्राम और गुड़मार बूटी 200 ग्राम और मेथी 200 ग्राम और मोरिंगा का गोंद 200 ग्राम, ये सब चीज़ें दो दो सौ ग्राम लेके खूब बारीक पाउडर बनाएं और एक चम्मच सुबह, एक चम्मच शाम को खाने से कुछ पहले पानी के साथ खाएं, तो इन दोनों इमराज का कंट्रोल होना मुमकिन है।
जी जी हकीम साहब, शुगर डायबिटीज़ ऐसी बीमारी है जो पहले एक उम्र के बाद होती थी, 40 के बाद अमूमन इसे देखा जाता था, लेकिन अब 40 से पहले 30 साल की उम्र में भी ये बीमारी नज़र में आ रही है। तो इसके क्या रीज़न है, क्या वजह है और इससे कैसे निजात पाई जाए, ये सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है।
और देखिए, पहले तो शुगर मैंने देखा कि अपने बचपन में मैंने किसी को शुगर नहीं देखी, और एक मेरे दादा थे, उनको शक हुआ कि मुझे शुगर तो नहीं है, क्योंकि वो जहाँ पेशाब करते थे वहाँ पर चींटियाँ आने लगी थी, तो उनको शक हुआ तो वो इतना घबरा गए कि जैसे उनको कैंसर हो गया हो।
जी।
और उससे पहले शुगर मैंने नहीं देखी। जब से ये पिछले सौ साल से शुगर और इन बीस सालों में बहुत ज़्यादा बढ़ने लगी, मौजूदा बीस सालों में।
जी।
उसमें सबसे बड़े गुनाहगार हम खुद हैं कि हम आसानी तलब हो गए और हमारे पास हर किसी के पास गाड़ियाँ आ गई जो बग़ैर मेहनत के चलती हैं, स्कूटर, गाड़ियाँ, फोर व्हीलर।
जी।
और उससे बड़ा जो रोल है वो है हमारे घरों का। हमारे घरों में पिसे हुए मसाले आने लगे तो इसकी वजह से भी शुगर होने लगी। और हमारे जो ख़वातीन हैं घर में, जो महिलाएं हैं, वो अब मेहनत नहीं करती, मतलब अगर यही मसाले जो पिसे हुए हम सबके बावर्ची खाने में, किचन में रहते हैं, अगर ये मसाले अपने घर में ग्राइंडर है उससे पीस लिया करें तो इनमें कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो हमें डायबिटीज़ नहीं होने देती और पैनक्रियाज़ को तंदुरुस्त रखती हैं।
जी। जी।
शुगर का काम पैनक्रियाज़ तमाम करते हैं और वो मसाले जो जिन्हें हम बुरा समझते हैं उनको इस्तेमाल करें, जैसे दालचीनी।
जी।
दालचीनी पैनक्रियाज़ को बूढ़ा नहीं होने देती और उससे उसकी ज़िम्मेदारी निभाने के लिए मजबूर करती है और लीवर को बहुत फ़ायदा देती है।
जी।
और धनिया है जो हम पिसा पिसाया लेते हैं तो पता नहीं क्या होता है, लेकिन जो धनिया हम मामूली समझ के या बड़ी बेदिली से अपने खाने में डालते हैं, ये हमें अगर मुतवातिर और एक बड़ी तादाद में इस्तेमाल किया जाए तो ये हमें थायराइड नहीं होने देता।
बिल्कुल। जी। इतना फ़ायदा है धनिया का।
तो इस वक्त में बहुत ज़्यादा बढ़ने वाली बीमारी है थायराइड और शुगर यानी डायबिटीज़।
जी। जी।
तो जब ये चीज़ें इनको कंट्रोल कर सकती हैं तो फिर हम क्यों नहीं ऐसा करते कि पिसे हुए मसाले ना लाकर अपने घर में मसाले पीसें और इन्हें एक बड़ी तादाद में जितनी ज़रूरी है इस्तेमाल करें, अपने बच्चों को घर के खाने की आदत डालें ताकि हम बहुत सारे बीमारियों से बच सकें।